हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज है बेटू के रिजल्ट्स आने वाले हैं तो आज मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। तो दोस्तों, आज आपको ना मेरा पूरा व्लॉग देखना है, तभी पता चलेगा कि आज मैंने क्या क्या किया। और देखिए, आज लगता है बेटू के रिजल्ट्स आने वाले, इसी खुशी में ये रोज़ भी खिला है।
Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो आज मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि आज ना बेटू के रिजल्ट्स आने वाले हैं, तो इसलिए आज ना मैं फटाफट से अपने सारे काम करने वाली हूँ। उसके बाद मुझे जाना है स्कूल।
तो आज मुझे बेटू के स्कूल जाना है, इसलिए मैं फटाफट से ना रोटियाँ और कद्दू की सब्ज़ी बनाऊंगी। तो यहाँ मैं कद्दू की सूखी सी सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। तो देखिए मेरा सब्ज़ी रेडी हो चुका है और अभी मैं फटाफट से रोटियाँ भी बना लूँगी। तो आज ना मुझे आने में स्कूल से लेट हो जाएगा, इसीलिए मैं ना दोपहर का जो लंच है उसकी कुछ कुछ प्रिपरेशन अभी करके रख दूँगी, वेजेस वगैरह कट करके रख दूँगी, ताकि मुझे आने के बाद ना ज़्यादा हड़बड़ी ना हो। तो ऐसा काम तो करना ही पड़ता है, वरना क्या होता है, हाउस वाइफ है तो सब कुछ को मैनेज करना पड़ता है। तो देखिए यहाँ पर मेरी गर्मा गर्म सी रोटियाँ भी रेडी हो चुकी है और अभी मैं फटाफट से हस्बैंड जी के लिए ब्रेकफास्ट निकाल देती हूँ। तो चलिए हमारा ब्रेकफास्ट लग चुका है, आप लोग भी ब्रेकफास्ट कर लीजिए, मैं हस्बैंड जी को दे देती हूँ। और मुझे ना कद्दू की सब्ज़ी नहीं पसंद, इसलिए मैं अपने लिए चाय बना लूँगी, मैं चाय रोटी खाऊँगी। और अभी मैं आ गई हूँ ऊपर अपने बेडरूम में। तो ये बेडशीट को बिछाए हुए लगभग चार पाँच से पाँच दिन हो चुके हैं, तो मैं इसे सोच रही हूँ कि चेंज कर दूँगी। तो ये बेडशीट मैंने आज ही फर्स्ट टाइम बिछाई है, कैसा लग रहा है आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो मुझे इसका ना कलर अच्छा लगा था। तो चलिए अब मैं एक बार आपको इसका फाइनल लुक दिखा देती हूँ। और मुझे ना बेडशीट बिल्कुल एकदम टाइट फिटिंग सा अच्छा लगता है, उसमें सिल्वर आए ना तो मुझे अच्छा नहीं लगता है।
तो फाइनली मैंने अपना बेडशीट बिछा लिया है, देखिए काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। और ये बेडशीट ना मैंने मीशो से लिया है, न्यू लिया है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। और ये कॉटन फैब्रिक का है, तो समर्स में कॉटन बहुत ज़्यादा अच्छे रहते हैं, तो इसलिए मैंने अभी कॉटन का लिया है। और ये जो बेडशीट है ये अभी जाएगी वॉश होने के लिए। तो <laughs> मैं वॉशिंग मशीन के ऊपर ना मोस्टली वो सारे कपड़े रख देती हूँ जो मुझे वॉश करना रहता है। मैं <laughs> सोच रही हूँ कि एक लॉन्ड्री मतलब बैग या फिर कुछ बॉक्स टाइप का लूँगी, बट हो नहीं पा रहा है। तो चलिए अब फटाफट से बेटू को ब्रेकफास्ट करा लेती हूँ।
तो मैं ना बहुत ज़्यादा पंचुअल हूँ, देख लीजिए मैं हमेशा बेटू को साढ़े आठ से नौ बजे के बीच ब्रेकफास्ट करा ही देती हूँ।
तो समर्स में ना एक नया और एक्स्ट्रा सा काम हो जाता है कूलर में पानी। तो चलिए मैं कूलर में पानी भर लेती हूँ।
तो मेरा रूम ना काफ़ी छोटा है, इसलिए हमने ना कूलर को अपने जो विंडो है वहीं पर हैंग कर देते हैं और वहाँ पर मैं ना ये पाइप की हेल्प से पानी डालती हूँ, क्योंकि बकेट से आप डाल नहीं सकते हैं। तो बस अभी मैं पानी भर लेती हूँ कूलर में। तो ये कूलर ना काफ़ी छोटा है।
तो अभी ना इतनी ज़्यादा गर्मी हो रखी है हमारे यहाँ तो फोर्टी टू फोर्टी थ्री मतलब ऐसा ही रहता है टेम्परेचर बहुत ज़्यादा। देखिए अभी साढ़े आठ बज रहे हैं और धूप कितनी ज़्यादा आ रही है। देखिए मैं बिल्कुल पसीना पसीना हो रही हूँ। तो अभी ना एक कूलर में ना हो ही नहीं रहा था, फिर हम लोगों ने ना अपना जो और एक कूलर था देखिए उसे भी लेकर के आ गए हैं। रूम तो मेरा काफ़ी छोटा एकदम कंजेस्टेड होता है, बट ना इतनी गर्मी ना बर्दाश्त ही नहीं हो रही है। आप लोग जो जहाँ से बिलोंग करते हैं बताइएगा आप लोगों के वहाँ का टेम्परेचर कितना है। तो चलिए अभी आपसे बातें करते करते ना कूलर में पानी भी फुल हो गया है, तो चलिए मैं इसे बंद कर देती हूँ। तो गर्मी के दिन में ना बहुत सारे एक्स्ट्रा काम बढ़ जाते हैं, कूलर में पानी डालो, ये करो वो करो।
और यहाँ पर मैं वॉशिंग मशीन में कपड़े डाल दूँगी और ख़ुद भी फ्रेश हो जाऊँगी, क्योंकि अभी मुझे स्कूल जाना है बेटू का रिज़ल्ट लाने के लिए।
हम लोग आए थे स्कूल, अभी बेटू का रिज़ल्ट ले लिए हैं और क्या आया है रिज़ल्ट मैं आपको घर जा कर के दिखाती हूँ।
तो आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, बेटू का ना क्लास में सेकेंड रैंक आया है। तो चलिए मैं आपके साथ उसकी मार्कशीट भी शेयर कर रही हूँ। देखिए यहाँ पर उसका नाम है पलाक्षी चक्रवर्ती, नर्सरी क्लास, फिर रैंडमली जो भी इंफॉर्मेशन रहता है, मदर्स नेम, फादर्स नेम, और ये देखिए उसका मार्कशीट। तो ये मार्कशीट मतलब उसके एग्ज़ाम फर्स्ट टर्मिनल थे, फिर हाफ ईयरली और उसके बाद फाइनल, और तीनों का ना एग्रीगेट करके परसेंट आया है। तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है कि उसका अच्छा परसेंट बना, अच्छा रैंक बना, यही मेरे लिए काफ़ी है। और क्लास में उसका सेकंड रैंक भी आया है। और मुझे लगता है कि रैंक फर्स्ट सेकंड उतना मैटर नहीं करता है, सबसे ज़्यादा मैटर करता है कि आपके बच्चों को मतलब आता कितना है, नॉलेज कितना है। नॉलेज के साथ पढ़ना चाहिए, क्योंकि अभी जो आप नॉलेज गेन करोगे ना वही आपके लाइफ में काम आने वाला है। मार्कशीट तो बस एक क्या है मतलब आपके पास ही रहेगा, बस आपका नॉलेज क्या है वो आपके हर समय काम आता है। तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। आप सबसे भी रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप सभी पंखुड़ी को अपनी ब्लेसिंग्स दें। और अभी टाइम हो रहा है शाम के साढ़े पाँच। मैंने यहाँ पर का ना वॉल्यूम म्यूट कर लिया है क्योंकि ना पीछे आ, गाना चल रहा था। और अभी हम सब बच्चे मिल कर के जा रहे हैं थोड़ा सा लॉन्ग ड्राइव पे, क्योंकि आज सेलिब्रेशन तो बनता है, क्योंकि बेटू के आज रिजल्ट्स आए हैं। तो मैं और हमारे तीनों बच्चे सभी मिल कर के हम लोग जा रहे हैं।
লতা যদি একবার হাত চলে যায়।
तो हम लोगों का घूमना वगैरह हो गया, उसके बाद हम लोग थोड़ा सा जूस पीने के लिए रुक गए थे। तो यहाँ पर हम लोग पी रहे हैं फ्रेश फ्रेश गन्ना जूस। तो दोस्तों आप लोगों से मेरा एक रिक्वेस्ट है, आप लोग पेप्सी कोक अवॉइड कीजिए और ये जो हमारे देसी ड्रिंक्स है इसका, इसे पीजिए। तो इससे क्या होगा, हमारे जो देसी मतलब लोकल लोगों को एक रोज़गार भी होगा और उसमें रहते हैं आर्टिफिशियल कलर्स वगैरह। तो उसकी जगह अगर आप ये देसी पेय पियेंगे ना, इससे हमारे देश का आमदनी बढ़ेगा, रोज़गार मिलेगा गरीबों को। तो इसीलिए हम लोग को नहीं, वैसे मुझे गन्ना जूस पीना भी पसंद है। तो बस अभी हमारा जूस रेडी हो गया है। तो उसके बाद हम लोगों ने सभी ने गन्ना जूस पिया और इन्जॉय किया। तो समर्स में कुछ ना कुछ जूस वगैरह पीना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा गर्मी हो रखी है। तो दोस्तों आज के व्लॉग में यही तक। I hope आपको मेरा आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड्स मैं ऐसे ही आपके लिए अपने डेली लाइफ के व्लॉग लाते रहूँगी, बस आप मुझे अपना प्यार देते रहिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। और मेरे चैनल पर अगर आप लोग नए आए हैं तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Bye bye.